You आज हम देखेंगे verb की फॉर्म्स verbs क्या होता है और उसकी फॉर्म्स पहले तो मैं आपको बता दूँ, अगर कोई भी एक्शन हो रहा है, अगर कोई भी एक्शन होता है, जैसे खाना, पीना, नाचना, नहाना, धोना, कूदना, सोना, देखना, सुनना, बोलना स्मेल करना, ये सारी चीज़ें एक्शन है। तो जो भी चीज़ जहाँ पर एक्शन के बारे में ज़िक्र किया जाता है, उसको हम verb कहते हैं। एक्चुअली मुझे आपको एक चीज़ बताना है, अगर ये वीडियो अब अच्छा जाता है तो मैं आपको एक इम्पोर्टेंट वीडियो आने वाला है मेरा state of being state of position और स्टेट ऑफ़ एक्शन के तौर पर। तो फ़िलहाल हम यही बात करेंगे यहाँ पर कि इस वीडियो में, इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा verb की पाँच फॉर्म। एक्चुअली ज़्यादातर लोगों को पता है verb की तीन फॉर्म, जैसे कि गो, वेंट और गोन, और चौथी फॉर्म है, चौथी और पांचवी फॉर्म है गोज और गोइंग। ओके, गोज और गोइंग। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि drink, drank, drunk, drinking, drinks. तो ये ड्रिंकिंग किस तरह से बना? <coughs> ड्रिंकिंग क्या है एक्चुअली? ड्रिंकिंग क्या है जो कंटिन्यूटी बताता है, simple present continuous tense, present continuous tense जिसको हम बोलेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूस। जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ, I am talking, मैं पानी पी रहा हूँ, I am drinking water. Okay, तो ये वाला ये फॉर्म को हम चौथी फॉर्म में ड्रिंकिंग बोलेंगे। जैसे कि गो, वेंट, गोन और गोइंग, तो कोई जा रहा है यानी जाने का काम चालू है, तो वहाँ पर उसको हम एज ए फोर्थ फॉर्म हम इनकॉर्पोरेट करेंगे। ओके, और यहाँ पर हम बात करते हैं ड्रिंक्स। ड्रिंक्स क्या है? ड्रिंक्स हम इस्तेमाल करते हैं या गोज हम इस्तेमाल करते हैं third person singular simple present tense. Simple present tense यानी हैबिट। जैसे कि I drink, I drink water, तो मैं पानी पीता हूं, I drink milk, I drink juice. Okay, तो ये क्या है? What is this? ये हैबिट है हमारी। तो यही हैबिट अगर हम किसी के बारे में हमको बताना है, यही हैबिट अगर हमको किसके बारे में बताना है कि जैसे कि अमित गर्म पानी पीता है, तो क्या है? What is this? This is an habit. We are, हम बता रहे हैं कि अमित क्या पीता है? गर्म पानी पीता है, तो अमित ड्रिंक्स हॉट वाटर। देखिए ये थर्ड पर्सन सिंगुलर रूल क्या है दोस्तों? थर्ड पर्सन सिंगुलर रूल ये है, जैसे कि मैं आपको बताता हूं, आप ये चार्ट देखिए यहाँ पर, हाँ, ये she goes to the beauty parlour, मैंने क्या बोला था? अमित ड्रिंक्स वाटर, पर यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, तो she goes to the beauty parlour. तो ये थर्ड पर्सन सिंगुलर को हम किस तरह से पहचानेंगे, किस तरह से बात करेंगे, बताएँगे। जैसे कि <clears throat> अभी देखिए, वहां फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन और फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन को बोल रहा है थर्ड पर्सन के बारे में, तो क्या हो गया? थर्ड पर्सन सिंगुलर हो गया। जैसे कि मैं आपको बोलता हूं अभिषेक बच्चन के बारे में, आप मेरी बात सुन रहे हैं और मैं अभिषेक के बच्चन, अभिषेक बच्चन के बारे में बोल रहा हूं, अभिषेक बच्चन गर्म पानी पीता है, तो Abhishek Bachchan drinks, Abhishek Bachchan drinks hot water. तो क्या हो गया? मैंने आपको कहा मैं फर्स्ट पर्सन सिंगुलर और आप सेकंड पर्सन, और हम मैं आपको बता रहा हूं थर्ड पर्सन सिंगुलर के बारे में, अभिषेक के बारे में, तो अभिषेक क्या हो गया? थर्ड पर्सन सिंगुलर। इसी तरह अगर आपको थर्ड पर्सन सिंगुलर की हैबिट बतानी हो तब हम यहाँ पर verb के बाजू में एस या ई एस लगता है। ये रूल है, बहुत ही सिंपल है दोस्तों, बहुत ही सिंपल है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर हम ड्रिंक, ड्रैंक, ड्रंक, ड्रिंकिंग और ड्रिंक्स, आपको पता चल गया चौथी और पांचवी फॉर्म क्या है। हम आगे बढ़ते हैं, हम आगे इसमें हम मैं आपको एग्जाम्पल देने वाला हूँ गो, वेंट, गॉन, गोइंग और गोस के बारे में। चलिए हम हमारे एग्जाम्पल की शुरुआत करते हैं। पहला verb मैं आपको बताता हूँ कि पहला verb हम किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। Go, I go to college, what is this दोस्तों, क्या ये आई गो टू कॉलेज, मैं कॉलेज जाता हूँ, मेरी हैबिट है। कभी भी याद रखिए दोस्तों, एक ही बात, सिंपल फंडा, नो बकवास, सीधी बात। जो भी आप अगर हैबिट बता रहे हो, अगर आप अपनी हैबिट बता रहे हो किसी को या आप किसी से हैबिट पूछ रहे हो, जैसे कि आप मेरे घर पर मेहमान आए, ओके, आप मेरे घर पर मेहमान आए और मैं आपको पूछता हूँ क्या आप मच्छी खाते हैं, क्या आप चिकन खाते हो। अगर मुझे आपको कुछ सर्व करना है तो मैं आपको पूछूंगा क्या आप मच्छी खाते हो, क्या आप चिकन खाते हो, क्या आप शराब पीते हो, क्या आप दूध पीते हो, क्या आप गर्म पानी पीते हो, क्या आप चाय पीते हो। What is this? These are an habits, these are an habits. तो कभी भी अगर आपको हैबिट्स बतानी है, मैं कॉलेज जाता हूँ, मैं जिम जाता हूँ, मैं गाड़ी चलाता हूँ, मैं काम पर जाता हूँ, what is this? These are our habit. तो ये ऐसी ऐसी चीज़ों के लिए क्या बना है, verb की बेस फॉर्म बनी है ऐसी चीज़ों के लिए। तो आई गो टू कॉलेज, मैं कॉलेज जाता हूँ। I went to the college, second form of the verb, I went to the college. मैं क्या गया, कॉलेज गया, मैं कॉलेज गया, मैं कॉलेज गया, सिंपल पास्ट। अगर पास्ट में कोई एक्शन हो रहा है पर यहाँ पर टाइमिंग मेंशन नहीं, पर एक बात याद रखिए, अगर पास्ट में कोई एक्शन हो रहा है, टाइम मेंशन है नहीं है, अगर आपको आपको समझना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा ये कॉन्सेप्ट। अगर पास्ट में कुछ एक्शन हो रहा है तो उसको हम एज एज ए कंसिडर करेंगे सिंपल पास्ट, और उसके लिए हमने हमारे लिए बनाए हैं यहाँ पर went, I went to the college, मैं कॉलेज गया। चलिए हम आगे बढ़ते हैं थर्ड फॉर्म और फोर्थ फॉर्म के बारे में। Shyam has gone to the college, Shyam college चला गया या चला गया या गया हूं या गया। Shyam college, Shyam has gone to the college, इसका मतलब ये होता है श्याम कॉलेज चला गया, जा चुका या गया। ओके, uh, इसको हम, इसको, इसको थर्ड फॉर्म को हम किस तरीके से लेंगे, इसको हम लेंगे प्रेजेंट में। अगर कोई पर्टिकुलर प्रेजेंट में अगर कोई एक्शन हो रहा है पर हम वहां पर मेंशन नहीं कर रहे हैं टाइमिंग, तो हम इस्तेमाल करेंगे third form of the verb. इसके बारे में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। अभी हम आगे बढ़ते हैं। अभी हम बात करते हैं verb की फोर्थ फॉर्म की। verb फॉर्म की, verb की फोर्थ फॉर्म, जैसे कि मैं आपको बताया कंटिन्यूटी के बारे में, प्रेजेंट में कंटिन्यूटी के बारे में हम verb की फोर्थ फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। जैसे देखिए ये बंदा कहाँ जा रहा है, Ashwini is going to school. कहाँ जा रहा है, काम, जाने का काम चालू है, जाने का काम चालू है, इसलिए हम यहाँ पर बोलेंगे Ashwini is going to school, I am going to school, you are going to school. Okay, चलिए हम अब आगे बात करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप partner ढूंढ रहे हैं, अगर आप आपकी स्पीकिंग की प्रैक्टिस करना चाहते हैं, आपके पास partner नहीं है, एनवायरनमेंट नहीं है, आ, क्या करें, तो है ना हमारा HiBro app. HiBro app download करिए और एंजॉय करिए। फ्री ऐप है, आप लोगों के लिए ही बनाया गया है। यहाँ पर धीरे धीरे लोग जुड़ रहे हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज इसको फाइव स्टार जरूर दीजिएगा अगर अच्छा लगे तो। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। मैं आपको बताता हूँ फिफ्थ फॉर्म के बारे में। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, she Goes to beauty parlour, she goes to beauty parlour. देखिए अगर शी हटा देते हैं हम और शी हटा देंगे और यस या ई एस लगा देंगे, I go to beauty parlour, मैं ब्यूटी पार्लर जाता हूं। उसी तरह, उसी तरह क्या है, मेरी आदत है, मेरी आदत है I go to beauty parlour पर हम, मैं बात कर रहा हूं आपसे, मैं आपसे बात कर रहा हूं किसके बारे में, रीटा के बारे में, या रीटा नहीं चलो शी के बारे में, उसके बारे में बात कर रहा हूं। तो she goes to beauty parlour, she goes to the beauty parlour. इसका सिंपल फंडा ये है, देखिए मैंने आपको बताया, फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन के पास, second first person second person के पास अगर किसी तीसरे व्यक्ति, थर्ड पर्सन सिंगुलर, किसी तीसरे व्यक्ति, एक व्यक्ति की अगर बात करता है तो उसको हम कंसिडर क्या करेंगे, थर्ड पर्सन सिंगुलर। जैसे कि ही, शी, इट, या किसी का नाम, ऐश्वर्या, रानी, प्रीति जिंटा, हाँ, कन्याकुमारी, समथिंग लाइक दैट। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये मेरी बातें समझ में आ रही है। अगर आपको ये बातें नहीं समझ में आ रही है तो डिस्क्रिप्शन में मेरा फ़ोन नंबर है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली आंसर दूंगा। अगर आपके पास कुछ क्वेरी है related something like that, if you have any query will definitely give you the answer. चलिए हम बात करते हैं हम drink, drank, drunk, drinking, drinks. कैसा है drink, drank, drunk, drinking and drinks. I drink water, I drink water क्या है दोस्तों, आई ड्रिंक वाटर हैबिट है, मैं पानी पीता हूं। Sumit drank water ten A M, Sumit drank water, Sumit ने दस बजे पानी पिया। आई हैव ड्रंक वाटर, मैं पानी पी चुका हूं, मैंने पानी पी लिया, पी चुका हूं। आई एम ड्रिंकिंग वाटर, देखिए मैं पानी पी रहा हूं, देखिए मैं पानी पी रहा हूं, आई एम ड्रिंकिंग वाटर। पांचवा है सुमित, सुमित ड्रिंक्स, देखिए ड्रिंक्स आ गया, क्या आ गया, एस या ई एस लगा दिया मैंने verb के बाजू में। Sumit drinks water every morning. V three, sorry V three नहीं, यहाँ पे पी थ्री होना चाहिए था, थर्ड पर्सन सिंगुलर, वी लग गया गलती से, आप हटा दीजिएगा, माफ कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे डू की बात करेंगे। Do, do did done doing does, do did doing does does, तो यानी फर्स्ट है डू, डू यानी डू यानी क्या, आदत, हैबिट। कभी भी और एक बार याद रखिए आदत। I do my homework, I do my homework, I do, मैं मेरा होमवर्क करता हूं, करता हूं, करता हूं, करता हूं, हैबिट है, हैबिट है, मैं मेरा होमवर्क करता हूं, मैं रोज मेरा होमवर्क करता हूं, मैं रोज रात को मेरा होमवर्क करता हूं, मैं एवरी संडे मेरा होमवर्क करता हूं। क्या करता हूं, इट डजेंट मैटर होमवर्क, कुछ भी करता हूं, मैं मेरा काम करता हूं। ओके, तो ये होगी बेस फॉर्म। हम सेकंड फॉर्म के बारे में बात करेंगे। I did my homework yesterday, I did my homework yesterday, कल मैंने मेरे होमवर्क किया। We have done our homework, हमने हमारा होमवर्क कर लिया, कर चुका। देखिए क्या फर्क है इसमें, इसमें यही फर्क है दोस्तों। एक सिंपल ट्रिक बताता हूं, अगर आपको सिंपल पास्ट और प्रेजेंट परफेक्ट के बीच में verb की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म के बीच में अगर आपको डिफरेंस जानना है तो बस इतना ही याद रखिए कि अगर टाइमिंग मेंशन हो रहा है कहीं पर, ये कॉन्टेक्स्ट में अगर कहीं टाइमिंग मेंशन हो रहा है तो वहां पर हम इस्तेमाल करेंगे verb की सेकंड फॉर्म। अगर पर यहाँ पर एक्शन हो रहा है, टाइमिंग मेंशन नहीं हो रहा है, तो वहां पर हम इस्तेमाल करेंगे third person sing sorry we verb की थर्ड फॉर्म का हैव या हैज के साथ या हैव या हैज के साथ। जैसे कि we have done our homework, हमने हमारा होमवर्क कर लिया। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं fourth form of the verb doing की। They are doing their homework, they are doing their homework, वो अपना होमवर्क कर रहे हैं। They are doing their homework. I am doing my homework, I am teaching you, you know, I'm doing my homework, I'm teaching you, I'm talking with you, I'm seeing you, I'm listening you. काम चालू है दोस्तों, देखिए बोलने का काम जा रहा है। I'm talking with you, you know, I'm talking with you, you people are listening to me, your people are watching me. Let's talk about the fifth form of the verb does. Does, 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 does. ऐसे मैंने बताया था आपको, ये भी एक आदत है, पर आदत हम किसके बारे में बोलते हैं? थर्ड पर्सन सिंगुलर, किसी तीसरे की। अगर मैं किसी की चुगली करता हूं, अश्विन तो चो, अश्विन तो नालायक है, अश्विन तो, अ, अ, अश्विन बोले तो काम नहीं करता है, ओके, अश्विन बात नहीं सुनता है, तो क्या बोल रहा हूं मैं अश्विन की हैबिट के बारे में आपको मैं बता रहा हूं। किसके बारे में? अश्विन के बारे में। तो यहीं पर अमित डज हिज होमवर्क, मैं आपको बोल रहा हूं, मैं किसको बोल रहा हूं? मैं आप लोगों को बोल रहा हूं कि Amit does his homework, Amit उसका होमवर्क करता है, अमित इसका होमवर्क करता है। तो दोस्तों मुझे आशा है, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये लेसन पसंद आए। अगर आपको ये लेसन पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आगे जाके मैं इसका सेकंड पार्ट बनाने वाला हूँ। Second part in a sense, देखिए इसमें बहुत सारी चीज़ें छूट चुकी है, छूट चुकी है इन अ सेंस। ये लंबा वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, अगर मैं इसको बताऊंगा तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, मैं लंबा नहीं करना चाहता हूं। तो इसके आगे अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो मैं इसके आगे state of being, state of action, state of possession के बारे में बताऊंगा। अगर ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है तो आधी आप, आधी इंग्लिश आपकी मुट्ठी में आ जाएगी। तो मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों ये लेसन आपको पसंद आया होगा। अगर आपको लेसन पसंद आया तो प्लीज़ इसको कमेंट करिए, शेयर करिए और लाइक करिए, और वीडियो पसंद आया, चैनल अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करिए। हम मिलते हैं आगे जल्द ही। Meanwhile take care yourself.